नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, काफ़ी ई श्रम कार्ड धारकों के मन में यह सवाल चल रहा है कि उनको ई श्रम कार्ड से क्या-क्या लाभ दिए जाएंगे। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा पाँच पाँच सौ रुपये की घोषणा की गई है, तब से भारी संख्या में ई श्रम कार्ड बनवाए जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले सभी के मनों में यह विचार चल रहा था कि ई श्रम कार्ड से अकाउंट से पैसे कटेंगे। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं, अभी भी कुछ व्यक्तियों के मन में यही सवाल है कि जो ई श्रम कार्ड बन रहे हैं उनसे क्या-क्या लाभ मिलने वाले हैं और किन-किन लाभों को वह ले पाएंगे। दोस्तों, यहाँ पर ऐसे किसान हैं जिन्होंने ई श्रम कार्ड बनवाया हुआ है और वह किसान सम्मान निधि योजना का भी लाभ लेते हैं, तो क्या उनको यह लाभ पाँच पाँच सौ रुपये का लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और जो इनकम टैक्स पे करते हैं उन्होंने भी ई श्रम कार्ड बनवाया हुआ है, तो दोस्तों क्या उनको भी यह लाभ मिलेगा, उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर ऐसे पांच बड़े सवालों का जवाब देने वाला हूँ जो काफ़ी व्यक्तियों के मन में चल रहे हैं। दोस्तों, साथ ही साथ जो आपको पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे वह भी आपको कब मिलेंगे उसके बारे में भी मैं यहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। अगर आपने भी श्रम कार्ड बनवाया हुआ है और आपके भी मन में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, तो दोस्तों आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा और शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर एक एक सवाल की जानकारी आपको देने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों, कुछ व्यक्ति यहाँ पर ऐसे भी हैं जो ई श्रम कार्ड बनवा चुके हैं लेकिन उनको लाभ नहीं दिया जाएगा, तो वह लोग कौन होंगे उनके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर प्रॉपर जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटा निवेदन करूंगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, क्योंकि आपको सही समय पर सही सटीक जानकारी चैनल के माध्यम से दी जाती है। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी दे देते हैं। दोस्तों, असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिकों का डेटाबेस तैयार करने के लिए सरकार ने इसी साल e-shram पोर्टल की शुरुआत की थी, ताकि श्रमिक इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करते हुए ई श्रम कार्ड के माध्यम से सभी सरकारी योजनाओं का लाभ उठा सकें। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कोरोना महामारी के चलते दोस्तों सभी व्यक्तियों के पास बहुत ज़्यादा कठिनाई आ चुकी थी, कठिनाई का सामना करना पड़ा है। दोस्तों, कुछ व्यक्ति तो यहाँ पर ऐसे भी थे कि जिनको काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। उनको कोई भी काम नहीं मिला है और खाने पीने की जो दिक्कत है दोस्तों, वह काफ़ी झेलनी पड़ी है। तो ऐसी स्थिति में सरकार द्वारा यह e-shram पोर्टल बनाया गया है, जिसके चलते सभी योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। जैसे कि दोस्तों आपको याद होगा कि कोरोना महामारी में सरकार द्वारा पाँच पाँच सौ रुपये दिए गए थे। यह पाँच पाँच सौ रुपये जनधन अकाउंट में दिए गए थे। लेकिन दोस्तों उसके बावजूद भी यहाँ पर काफ़ी जो व्यक्ति हैं, जो असंगठित क्षेत्र से हैं, गरीब हैं, वह लाभ नहीं उठा पाए थे। तो उसी को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा e-shram पोर्टल की शुरुआत की गई है और जो भी व्यक्ति e-shram card बनवाएगा दोस्तों, उसको सीधा लाभ सरकार द्वारा बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा। जैसे दोस्तों आपने सुना ही होगा कि एक बार फिर से महामारी आने जा रही है। दोस्तों काफ़ी यहाँ पर ओमिक्रॉन के जो केस हैं मिल रहे हैं और आगे दोस्तों बढ़ते जा रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों आपसे मैं एक ही निवेदन करूंगा कि आपको अपना जो e-shram card है वह बनवाना चाहिए, क्योंकि अगर यह महामारी हद से ज़्यादा बढ़ जाती है तो सरकार द्वारा आपको e-shram card के माध्यम से सीधा लाभ आपके अकाउंट में पहुंचाया जाएगा। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पर किस प्रकार से आपको लाभ मिलेगा और क्या-क्या लाभ आपको यहाँ पर मिलने वाला है। दोस्तों अब तक असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले करोड़ों लोग e-shram पोर्टल पर पंजीकरण करा चुके हैं, लेकिन कुछ लोगों के मन में अभी भी सवाल बना हुआ है कि जो e-shram card वह बनवा रहे हैं उनसे क्या-क्या लाभ उनको मिलने वाला है, लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक एक सवाल करके आपको समझा देता हूँ और बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर कुछ किसान ऐसे हैं कि जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेते हैं। दोस्तों उनके मन में सवाल है कि क्या उनको भी यह लाभ मिलेगा। दोस्तों जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेते हैं उन्होंने भी e-shram card बनवाया हुआ है, तो क्या उनको भी लाभ मिलेगा? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि उनको लाभ मिलेगा अगर वह असंगठित क्षेत्र के निवासी हैं और उनके पास बहुत कम ज़मीन है तो उनको यह लाभ दिया जाएगा। लेकिन ध्यान रहे, अगर आपके पास दोस्तों अधिक भूमि है, पाँच एकड़ से ज़्यादा भूमि है, तो दोस्तों आपको यहाँ पर लाभ नहीं मिलने वाला है। यह बात आपको ध्यान में रखनी होगी। दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट सवाल है कि जो टैक्स पे करते हैं उन्होंने भी e-shram card बनवाया हुआ है, क्या उनको भी दोस्तों यह लाभ दिया जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पर उत्तर है नहीं, उनको दोस्तों यहाँ पर लाभ नहीं मिलने वाला है, भले ही उन्होंने e-shram card बनवा लिया है। क्योंकि दोस्तों जब आप e-shram card बनवाते हैं तो वहाँ पर दो ऑप्शन आते हैं, ई पी एस ओ और एक ऑप्शन और आता है दोस्तों जिसमें बताया जाता है कि अगर आप e-shram card बनवाते हैं, यानी कि अगर आप टैक्स पे करते हैं तो आप इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपने भी e-shram card बनवाया हुआ है और आप टैक्स पे करते हैं तो आपको यह लाभ नहीं दिया जाएगा। वहीं दोस्तों सवाल नंबर तीन यहाँ पर जो सवाल दिया गया है दोस्तों, e-shram पोर्टल पर पंजीकरण करते वक्त कैसे लाभ यहाँ पर मिलेंगे? दोस्तों मैं आपको एक एक जवाब, सवाल का जवाब आपको यहाँ पर देने वाला हूँ, तो वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा, एंड तक वो जरूर करेगा, आखिर तक आप जरूर देखिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों यहाँ पर जवाब है आपका कि e-shram पोर्टल की शुरुआत इसी साल की गई थी ताकि असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिकों का डेटाबेस तैयार हो सके। सरकार का मुख्य मकसद जानकारी हासिल करना है, यानी कि जानकारी हासिल ये करना है कि कौन व्यक्ति गरीब है, कौन असंगठित क्षेत्र से है और किन व्यक्तियों को लाभ दिया जाना है। दोस्तों यहाँ पर यही डेटाबेस इकट्ठा किया जा रहा है और उसी के माध्यम से सरकार असंगठित क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों को, गरीब व्यक्तियों को, मजदूरों को सीधा लाभ अकाउंट में ट्रांसफ़र करेगी। दोस्तों सरकारी योजनाओं का लाभ उन सभी को पहुंचाया जाएगा, यानी कि इस श्रम पर जो भी पंजीकरण करने वाले हैं, सरकार और असंगठित कामगारों के बीच की दूरी खत्म होगी। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि एक ई श्रम कार्ड से एक ई श्रम कार्ड से 16 बड़ी योजनाओं का लाभ दिया जाएगा, चाहे इसमें बेटी की शादी के लिए हो, चाहे उसमें आवास योजना का हो, चाहे उसमें पेंशन का हो, चाहे किसानों का हो। यहाँ पर 16 बड़ी योजनाओं का लाभ एक ई श्रम कार्ड से मिलने वाला है। वही दोस्तों, जिससे सरकार और उनके द्वारा वर्तमान में भविष्य में शुरू की गई जाने वाली योजनाएं का लाभ सभी तक सीधा पहुंचाया जाएगा। जैसे कि हमने आपको बताया है कि 16 बड़ी योजनाओं का लाभ आपको यहाँ पर सीधा मिलने वाला है, चाहे वो आपकी बेटी के लिए शादी के लिए हो, मकान बनाने के लिए हो, शौचालय के लिए हो, जो बड़ी योजनाएं हैं। दोस्तों अगर आप कमेंट करेंगे तो हम आपको वह 16 बड़ी योजनाओं के नाम भी आपको बता देंगे और आप कैसे उनके लिए आवेदन कर सकते हैं, कैसे आप लाभ ले सकते हैं, उसके बारे में भी प्रॉपर जानकारी आपको एक वीडियो बनाकर दे दी जाएगी। लेकिन दोस्तों उसके लिए आपको कमेंट करने होंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी होगी। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप ई श्रम कार्ड के माध्यम से पचास हज़ार रुपये से लेकर दोस्तों एक लाख रुपये तक का लाभ आप उठा सकते हैं। दोस्तों दूसरा सवाल यहाँ पर, यानी कि सॉरी चौथा सवाल यहाँ पर दिया गया है कि फिर कोरोना संकट गहराया और कामकाज पर असर पड़ा तो क्या मिलेगा सरकारी योजनाओं का फ़ायदा? जी हाँ दोस्तों, मैं आपको इस सवाल का भी जवाब यहाँ पर दे देता हूँ। तो बताया गया है यहाँ पर उन सभी को लाभ मिलेगा। श्रम एवं रोजगार मंत्रालय की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक आपातकाल आपातकाल महामारी जैसी कठिन परिस्थितियों में सरकार असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले हर एक कामगार तक मदद पहुंचाने की सक्षम बनेगी। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि कोरोना महामारी में चलते सरकार द्वारा पहले भी लाभ दिया गया है और एक बार फिर से ओमिक्रॉन की जो महामारी है, बीमारी है, वह दोस्तों वायरस फिर से काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। तो ऐसी स्थिति में सरकार द्वारा सीधा लाभ आपको पहुंचाया जाएगा। या फिर दोस्तों आपातकाल, यहाँ पर जैसे कि बाढ़ आ जाती है, और उससे काफ़ी नुकसान हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में भी सरकार द्वारा सीधा लाभ आपके अकाउंट में पहुंचाया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि अगर कोई आगे कोई भी ऐसी स्थिति पैदा होती है तो आप e shram card के जरिए सभी सरकारी योजनाओं का लाभ उठा पाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर सवाल नंबर आपका पाँच है। तो यहाँ पर बताया गया है कि असंगठित क्षेत्र के कामगारों को कितना, कितनी योजनाओं का लाभ मिलेगा। तो जैसे कि हमने आपको बताया है शुरुआत में ही कि यहाँ पर कुछ व्यक्तियों के मन में जो है सवाल अब भी चल रहे हैं। हालांकि मुख्यमंत्री द्वारा पाँच पाँच सौ रुपये की घोषणा कर दी गई है और आप ई पोर्टल पर जाकर भी, सॉरी, e-shram portal पर जाकर भी यह संपूर्ण जानकारी हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, हम अपनी तरफ से कुछ नहीं बता रहे, केवल और केवल जो ई पोर्टल पर अपडेट किया गया है उसी के माध्यम से हम आपको जानकारी यहाँ पर दे रहे हैं। इस चैनल के माध्यम से आपको किसी भी प्रकार का भ्रमित नहीं किया जाएगा, सही और सटीक जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों, आपका यहाँ पर सवाल का जवाब हो जाएगा, पोर्टल पर पंजीकृत कोई भी असंगठित कामगार सरकार की भावी योजनाओं और सेवाओं को अछूत नहीं रहेगा, यानी कि कोई भी श्रमिक यहाँ पर वंचित नहीं रहेगा जिन्होंने ई पोर्टल पर पंजीकरण करा लिया है, सभी योजनाओं का लाभ उनको मिलता रहेगा। यानी कि इस श्रम कार्ड के माध्यम से कामगारों को वर्तमान की योजनाओं के अलावा भविष्य में शुरू होने वाली सभी योजनाओं का फायदा मिलेगा। यानी दोस्तों, जो यहाँ पर योजना चलाई गई है, हाल ही में जो योजना चल रही है, उनका तो लाभ उनको मिलना ही वाला है। यहाँ पर बताया गया है कि भविष्य में यानी कि आगे कोई भी योजना अगर नई योजना शुरू की जाती है उसका भी लाभ e-shram portal पर जो व्यक्ति पंजीकृत है, जिन्होंने e shram card बनवाया हुआ है, उन सभी को लाभ मिलता रहेगा। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि वह सोलह सोलह बड़ी योजनाएं कौन कौन सी है तो आप सीधे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। अब दोस्तों, बात आती है कि जो मुख्यमंत्री द्वारा पाँच पाँच सौ रुपये की घोषणा की गई है वह लाभ आपको कब दिया जाएगा। तो दोस्तों, जनवरी 2022 में वह लाभ आपको मिल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर 5 जनवरी की डेट मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताई गई है कि 5 जनवरी 2022 को आपकी जो पाँच पाँच सौ रुपये है वह आना शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप सीधे सवाल कर सकते हैं, आपके प्रत्येक सवाल का जवाब यहाँ पर दिया जाएगा। निवेदन यही करूँगा कि दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको प्रत्येक जानकारी दी जाएगी और दोस्तों सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाएगी। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करेगा और बेल आइकन को प्रेस करेगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।